सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको call of duty warzone game जो है मोबाइल, उसके अंदर problem आ रही है कुछ इस तरह से अनेबल टू लॉन्च, जब भी आप ओपन करने का ट्राई करते हैं अपनी गेम को तो वो लॉन्च नहीं हो पाती, ओपन नहीं हो पाती है। तो इसके बारे में ही मैं आपको बताने वाला हूँ इसका सॉल्यूशन। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना होगा इस problem सॉल्व करने के लिए, जिससे हमारी गेम जो है प्रॉपर लॉन्च हो पाए और ईजिली हम जो है उसको यूज़ कर पाएँ, प्ले कर पाएँ, खेल पाएँ। तो यहाँ पर देख भी सकते हैं unable to launch error unsupported G P U. तो इसको सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको आना है सबसे पहले सेटिंग के अंदर। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर ऐप्स में आ जाना है। ऐप्स में आने के बाद मैनेज ऐप्स में आना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है जो आपकी गेम है। तो सर्च कर लेते हैं। जो मैं आपको बता रहा हूँ सेम ऐसे काम आपको करना होगा। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मेरे पास जो मोबाइल है वो अभी रेडमी का है। आपके पास जो मोबाइल होगा वो किसी भी कंपनी का हो सकता है। तो आपको काम जो है लगभग सेम ही करना होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो देख लेते हैं, हमें गेम ढूंढ लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आ चुकी है गेम कोड warzone के नाम से, आपको सर्च कर लेनी है। Then यहाँ पर आपको ऊपर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है और नीचे क्लियर डेटा। तो इसका यहाँ से आपको क्लियर ऑल डेटा कर लेना है। अगर यहाँ से नहीं करना तो आपको नीचे भी देखने को मिल जाता है क्लियर ऑल डेटा, तो यहाँ से भी आप क्लियर ऑल डेटा कर सकते हैं। और यहाँ पर जितनी भी परमिशंस होंगी आप जो है परमिशंस को भी ऑन कर दीजिएगा। यहाँ से सभी परमिशंस को ऑन करिएगा। तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब आपको पावर बटन दबाना है, अपना पावर बटन दबा के रखना है, जिससे आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे रिबूट का या रिस्टार्ट का। अगर आपके फ़ोन में रिबूट या रिस्टार्ट में से कोई भी ऑप्शन है तो आप या तो रिबूट कर लीजिए या रिस्टार्ट। जैसे आपका मोबाइल ऑन होगा आप उस गेम को ओपन करेंगे तो वो लॉन्च हो जाएगी, इसलिए आप प्ले कर पाएंगे। अगर फिर भी आपकी problem सॉल्व नहीं होती है तो आपको क्या करना है वो जान लीजिए। अब यहाँ पर आपको एक और काम कर लेना है, सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर अबाउट फ़ोन में आना है और यहाँ पर स्टोरेज में आना है। स्टोरेज में आने के बाद आपको चेक करनी है आपकी स्टोरेज कितनी खाली है। जैसे कि आप देख भी सकते हैं सिक्सटी फोर जी बी यहाँ पर मेरा स्पेस है मोबाइल को और यहाँ पर सिक्सटी टू पॉइंट नाइन यहाँ पर भरी हुई है, मतलब एक जी बी यहाँ पर लगभग खाली है। तो यहाँ पर मेरा काम नहीं बनेगा। अगर मेरे को भी यहाँ पर problem आ रही है तो मुझे भी यहाँ पर जो है इसको खाली करना पड़ेगा, जो अपनी स्टोरेज है उसको खाली करना पड़ेगा पाँच से दस जी बी या आठ जी बी करीब। तो उससे आपकी problem जो है सॉल्व हो जाएगी। अपनी स्टोरेज को आप भी खाली कर लीजिएगा। जो भी फालतू का audio, video, A P K document, system file, जो भी आपने इमेजेस वगैरह रखी हैं, ऐप वगैरह, उनको डिलीट कर दीजिएगा या अपने मूव कर लीजिएगा किसी मेमोरी कार्ड में या अपने लैपटॉप में मूव कर लीजिएगा। तो बस यही आपको बताना था। उसके बाद आपकी problem सॉल्व नहीं होती है तो एक और आप काम कर सकते हैं, आपकी जो गेम है उसको यहाँ से आपको दबा के अनइंस्टॉल कर लेना है। अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से इंस्टॉल कर लेना है, तो problem सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होता तो आप फाइनली आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी है। रिपोर्ट सबमिट करने के लिए आपको प्ले क्रोम ब्राउज़र में आना है और यहाँ पर आपको लिखना होगा, जो मैं आपको बता रहा हूँ सेम एज लिखिएगा, call of duty. यहाँ पर आपको लिखना है call of duty mobile. तो यहाँ पर इंस्टॉल देखने को मिल रहा है, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा इंस्टॉल ऐप पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख पाएंगे, यहाँ पर आ जाएंगे, आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे अपने गूगल प्ले पर, तो प्ले स्टोर पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। तो फिर से मैं आपको एक बार करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख भी सकते हैं, जैसे ही आप जो है यहाँ पर प्ले स्टोर में रीडायरेक्ट हो जाएँ तो आपको यहाँ पर ऐप सपोर्ट में आना है, क्लिक करना है, ईमेल पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी होगी। वो क्या है आप देख लीजिए, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको रिपोर्ट में लिखना क्या क्या है, सेम एज चीज़ आपको लिखना होगा। Dear Call of Duty team, I want to play Call of Duty Warzone mobile, but when I open the game it show an error as you can see in screenshot. Screenshot आपको ऐड करना होगा, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा। अटैच फाइल में जाकर आप जो है क्लिक करके स्क्रीनशॉट ऐड करिएगा। I have my phone specification, आप अपने फ़ोन की स्पेसिफिकेशन भी आप यहाँ पर बता सकते हैं। आठ जी बी है, एक सौ अट्ठाईस जी बी, आठ एक सौ अट्ठाईस है यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं एक सौ अट्ठाईस जी बी यहाँ पर, अ, रोम है और रैम आठ जी बी है। और प्रोसेसर भी आप हो चाहे तो बता सकते हैं कि आपका प्रोसेसर कौन सा है। और यहाँ पर उसके बाद जो है कुछ इस तरह से रिपोर्ट लिखने के बाद ऊपर क्लिक करके सेंड कर सकते हैं। आपकी जो problem है, अ, सॉल्व हो जाएगी, आप रिपोर्ट सबमिट कर दीजिएगा और यहाँ पर जो है आपकी problem 48 आवर्स के अंदर सॉल्व कर दी जाएगी। और आप जो है थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन अगर आप देना चाहते हैं तो वो भी लिख सकते हैं इस रिपोर्ट के अंदर, जिससे वो आपसे कॉन्टैक्ट कर पाएँ। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।